नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, घर के दक्षिण पूर्व कोने में पंछियों के नहाने के लिए पानी भरा हुआ कटोरा रखना चाहिए। इससे परिवार के लोगों के आय के स्रोत में बढ़ोतरी होती है, इसीलिए ऐसा करना लाभदायक होता है। इसके अलावा घर या दुकान में तांबे का पिरामिड रखने से वास्तु दोष कम होते हैं और सुख समृद्धि में वृद्धि होती है, इसीलिए कोशिश करनी चाहिए कि आप रख सकें घर में। घर या दुकान में धन लक्ष्मी हमेशा बनी रहें, इसके लिए अपनी तिजोरी में कुबेर यंत्र या श्री यंत्र रखना चाहिए। इससे आपका घर धन धान्य से भरा रहता है। चांदी का तार घर के मुख्य दरवाजे के नीचे दबाने से वास्तु दोष का निवारण होता है और किसी भी तरह की निगेटिव एनर्जी घर में टिक नहीं सकती है और ना ही प्रवेश कर सकती है। इसके अलावा घर या ऑफिस में सुख समृद्धि और पॉजिटिव एनर्जी बनाए रखने के लिए रोज़ ताज़े फूल रखने चाहिए, इससे घर का माहौल अच्छा रहता है। इसके अलावा घर के मेन गेट पर तुलसी या केले का पौधा लगाने से वास्तु दोष दूर होते हैं और घर में प्रेम का वातावरण बना रहता है। इसके अलावा दुकान या ऑफिस के ईशान कोण यानी उत्तर पूर्व कोने में मंदिर बनाना चाहिए, इससे देवी देवताओं की कृपा बनी रहती है। पिरामिड के आकार का मंगल यंत्र घर में लगाने से वास्तु दोष का नाश होता है और सुख समृद्धि घर में बनी रहती है, इसीलिए इसका प्रयोग आप कर सकते हैं। घर और ऑफिस में एक्वेरियम रखने से धन और भाग्य में वृद्धि होती है, धन संबंधी सभी समस्याएं खत्म होने लगती हैं। जी हाँ दोस्तों, इसके अलावा घर में वास्तु दोष को कम करने और शांति का वातावरण बनाने के लिए घर के मेन गेट पर सिंदूर से स्वास्तिक बनाएं, जो कि नौ अंगुल लंबा और नौ अंगुल ही चौड़ा हो, इस बात का ध्यान रखें। हमेशा लक्ष्मी की कृपा बनाए रखने के लिए घर की अलमारी या तिजोरी में हल्दी की गांठ रखनी चाहिए, इससे लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है। घर में सप्ताह में कम से कम एक बार कपूर जलाना चाहिए, इसका धुआं वास्तु दोष को दूर कर देता है। जी हाँ दोस्तों, तो ये वो कुछ ऐसे टिप्स थे जिनको अपना करके आप अपने घर के वास्तु दोषों से छुटकारा पा सकते हैं। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।